Hey guys, welcome back to the channel. आज की वीडियो हमारी Review tab के ऊपर होने वाली है। इसमें मैं आज आपको बताऊंगा spelling grammer, thesaurus for word count और ट्रांसलेट, न्यू कमेंट, जो बेसिक्स चीज़ें हैं मैं आपको बताने वाला हूँ इसके अंदर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले आपका ऑप्शन आता है spelling एंड ग्रामर। इस ऑप्शन का यूज़ बेसिकली तब किया जाता है जब आप किसी वर्ड को टाइप करते हो और अगर वो वर्ड आपका डिक्शनरी से वर्ड से मैच नहीं होता है या कोई स्पेलिंग मिस्टेक आप करते हो तो आपके सामने रेड कलर की लाइन आ जाती है या ग्रीन कलर की लाइन आती है जब आपका ग्रामेटिकल एरर होता है। तो मैं आपको दिखाता हूँ। चलो यहाँ पर मैंने लिखा वर्ड, कोई टाइप करता हूँ मैं। मैं यहाँ पर लिखना चाह रहा था क्विक, पर मैंने जानबूझकर यहाँ पे गलत किया है। तो इसके नीचे देखो लाइन आ जाती है रेड कलर की। अभी ये जो रेड लाइन यहाँ पर आ रही है वो ये बता रहा है कि यहाँ पर आप लिखना चाह रहे थे कुछ और, कोई ऐसा वर्ड जो डिक्शनरी का वर्ड होता है बट आपने स्पेलिंग मिस्टेक की हुई है। इस कंडीशन में आपको यहाँ पर करना होगा, spelling grammer पे जाना होगा या आप एफ सेवन की इसको यूज़ कर सकते हो। तो शॉर्टकट की से यूज़ करो या ऑप्शन पे क्लिक करो, बात एक ही होगी। ऑप्शन खुलेगा आपके सामने ये वाला स्पेलिंग का, ये बता रहा है वर्ड आपका डिक्शनरी के अंदर नहीं आता है, तो आप इस वर्ड को चेंज कर सकते हो क्विक से, सिक से या इस तरह के बटन से जो आप चाहते हो यूज़ करना, उस पर क्लिक करो और चेंज कर दो। तो इस तरह से वो स्पेलिंग को ठीक कर देता है। ये ऑप्शन आपका किसी भी वर्ड के सिनोनिम निकालने का यूज़ करता है। जैसे मैं बताता हूँ यहाँ पर कि मैंने लिखा कंप्यूटर, एज you know जैसे कंप्यूटर को प्रोसेसर भी कहते हैं, लैपटॉप भी कहते हैं और मेन फ्रेम सुपर कंप्यूटर भी कहा जाता है। तो ये कंप्यूटर के सिनोनिम्स निकाल कर देगा जो डिक्शनरी में वर्ड्स होते हैं उसके बिहाफ पर। आप यहाँ पर किसी भी वर्ड के सिनोनिम निकाल सकते हो। जैसे मैंने रखा यहाँ पर डाउट, तो उसके आ जाएंगे। आप चाहते हो किसी बुक का निकालना, मैंने रखा बुक, तो बुक का आ जाएगा। Volume, tome, manuscript, paper back, इस तरह से आप यहाँ पर सर्च कर सकते हो। इसके बाद आपका अगला ऑप्शन आ जाता है रीड अलाउड। ये क्या करता है बेसिकली आपके सामने वीडियो को Play करना और इसको स्टॉप करना, ये सब काम करता है।
Quick.
ये ऑप्शन हमारा थोड़ा एडवांस ऑप्शन है, पर ये सभी में नहीं मिलता, 2021 या उसके बाद के वर्जन में मिलता है, और क्योंकि हम 2021 यूज़ कर रहे हैं इसलिए हमारे सामने ऑप्शन आ रहा है। एक ऑप्शन आपका हो जाता है ट्रांसलेट का। ट्रांसलेट क्या करेगा कि बेसिकली आप अगर चाहो तो किसी वर्ड का या किसी डॉक्यूमेंट का ट्रांसलेट कर सकते हो। जैसे मैंने यहाँ पर लिखा, एक शॉर्टकट से फार्मूला लगाता हूँ मैं, लैंड करके इक्वल, रैंड लगाएंगे और bracket start close and enter. तो अभी आपके सामने ये जो डेटा आया है वो एक पैराग्राफ बाय डिफ़ॉल्ट इस फॉर्मेट में सेव रहता है। तो अभी क्या करेंगे कि जैसे मैं इसे जस्टिफाई करता हूँ पहले इसको, और review में जाकर एक ऑप्शन जो ट्रांसलेट का है मैंने इसको सेलेक्ट किया, इतने को वीडियो प्रोवाइड से पावरफुल वे वाला। सेलेक्ट करने के बाद ट्रांसलेट पे जाऊंगा, ट्रांसलेट सिलेक्शन पे क्लिक करूंगा तो क्या होगा कि इस वर्ड का ट्रांसलेट खुल जाएगा यहाँ पर। और ये ऑप्शन आपका मोस्टली ज़्यादातर इंटरनेट कनेक्शन होने पे काम करता है। तो मैंने यहाँ पर लिया हुआ था इंग्लिश डिटेक्टेड लैंग्वेज और किया मैंने इसे हिंदी में, तो इतने ही ट्रांसलेट हो गया। आप चाहो किसी और वर्ड को लिख कर सर्च करना, तो जैसे मैं चाहता हूँ, जैसे मैंने लिखा I want to give you, तो मैंने आपको यहाँ पे लिखा कि मैं तुम्हें देना चाहता हूँ, अ, सम इंफॉर्मेशन ऑफ कंप्यूटर। मैंने, मैंने लिखा कि मैं आपको कंप्यूटर की कुछ जानकारी देना चाहता हूँ, तो मैंने यहाँ पर लिखकर सर्च कर लिया। आप चाहते हो पूरा डॉक्यूमेंट ट्रांसलेट करना तो आप यहाँ पे क्लिक करोगे डॉक्यूमेंट वाले ऑप्शन पे। इसके बाद आप लैंग्वेज ले लोगे, ऑटो डिटेक्ट लोगे फ्रॉम और टू हिंदी करना है तो हिंदी, उर्दू करना है तो उर्दू, जो भी आप लैंग्वेज चाहते हो यहाँ से ले सकते हो। उसके बाद आप कर दोगे ट्रांसलेट, तो थोड़ा वेट करना पड़ेगा, ट्रांसलेटिंग चल रही है। तो आप देख सकते हैं कि आपके दो डॉक्यूमेंट हो गए, एक तो ओरिजिनल आपका ये वाला आ गया और दूसरा आपका कंपैटिबिलिटी मोड में आ गया हिंदी वाला। तो जो वर्ड आपने यहाँ पे लिखे थे तो आप टाइम बचाने के साथ साथ इसको ट्रांसलेट कर सकते हो। तो ये इसका मेन काम होता है। तो काफ़ी हेल्पफुल फीचर है और 2016 में भी मिल जाता है और 2021 का जो वर्जन हमारा ये दिया गया है कुछ एडवांस है, तो इसमें ज़्यादा अच्छे फीचर्स मिल जाते हैं और 16 में भी होते हैं वाले। तो ये हमारा ये वाला यूज़ हुआ ट्रांसलेट डॉक्यूमेंट का, जो पूरे डॉक्यूमेंट को ट्रांसलेट कर देगा। आई होप आपको ऑप्शन क्लियर हुआ होगा। तो ऑप्शन बढ़ जाते हैं अगले, अगले की तरफ। एक ऑप्शन हमारा आता है कमेंट वाला। कमेंट पे जैसे मैं चाहता हूँ इस वर्ड पे क्लिक करना, सेलेक्ट करना और सेलेक्ट करके कमेंट देना चाहता हूँ, तो आप यहाँ से कमेंट दे सकते हो। इस कमेंट में आप जो भी लिखना चाहोगे यहाँ पे कमेंट दे सकते हो, और चाहोगे तो और न्यू कमेंट कर दीजिए, आ जाएगी। चेंज वर्ड करोगे, वर्ड सेलेक्ट कर लो या सेंटेंस सेलेक्ट कर लो, पूरा कमेंट दे सकते हो उसके अंदर, तो अलग सेक्शन बन के आएगा कमेंट का इस तरह से। तो साइड में कमेंट शो करता है। आप चाहते हो कमेंट और बढ़ाना तो यहाँ से बढ़ा सकते हो। कोई कमेंट आपको हटानी हो, जैसे मान लो वाली हटानी मैंने, तो उस पर डिलीट कर दूंगा। नेक्स्ट करूँगा तो अगली कमेंट पे जाएगा कर्सर। इस तरह से ये कर्सर मूव होता रहेगा। अभी यहाँ पर आ रहा है, ब्लिंक होता हुआ आपको दिख रहा होगा। फिर करूँगा नेक्स्ट कमेंट।
तो इस तरह से नेक्स्ट पेज आता रहेगा। तो जो चाहोगे वो डिलीट कर सकते हो आप। अगर आप चाहते हो कि एक ही बारी में सारी कमेंट हटानी हो तो आप प्रीवियस यहाँ से जाओ डिलीट के बटन पर और कर दो डिलीट और कमेंट इन डॉक्यूमेंट, तो एक ही बार में सारी कमेंट डिलीट हो जाएंगी। इस तरह से ये काम करता है। track changes की बात करते हैं। track changes को यूज़ करने के लिए हम चलते हैं पहले पुराने वाले पेज पे, और यहाँ से पहले मैं track changes को ऑन कर देता हूँ। ऑन करने के बाद मैंने वर्ड को सेलेक्ट किया। सेलेक्ट करने के बाद मैंने इसमें इसका बोल्ड किया, साइज़ इंक्रीज या डिक्रीज कर लिया, वो मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ। और फॉन्ट का स्टाइल चेंज किया, इसका कलर चेंज कर दिया। उसके बाद इसे अंडरलाइन किया। जो यानी जो भी मैंने चेंजेस किए उस सब की फॉर्मेटिंग track changes के थ्रू यहाँ पर कमेंट सेक्शन के थ्रू बनकर आ गई। इसका बेनिफिट ये होता है कि आप जितने भी चेंजेस करते हो उस चेंजेस के थ्रू आपका जो track changes है यहाँ पर मेंशन कर देगा कि हाँ आपने क्या-क्या चेंज कर रखा है। तो इस तरीके से ये काम करता है। मैं चाहता हूँ और चेंजेस करना, तो मैंने फिर से सेलेक्ट किया, इस बार मैंने इतना सेलेक्ट कर लिया और यहाँ से चेंजेस कर दूंगा। अंडरलाइन का लगा दिया, इटैलिक लगा दिया, साइज इंक्रीज किया और फॉन्ट स्टाइल चेंज कर दिया। साथ ही साथ मैंने कलर भी दे दिया इसके अंदर कलर, तो जो कलर दूंगा वो यहाँ पर आ जाएगा। इसी तरीके से मैं और फॉर्मेटिंग करना चाहता हूँ, मैंने सेलेक्ट किया फिर से और इसके अंदर फॉन्ट स्टाइल दिया, साइज़ को इंक्रीज कर दिया और स्टाइल लगा दिया मैंने इसमें से ये वाला। तो जो मैंने ऑप्शन जिस पर लगाया है वो फॉर्मेटिंग यहाँ पर आ जाएगी और साथ ही साथ उसका ट्रैकिंग भी आएगा, ट्रैकर बनकर आएगा इस तरह कमेंट सेक्शन की साइड में। तो मैं फिर से करता हूँ, मैंने इसको सेलेक्ट किया इस बार थीम्स वाले पैराग्राफ को, लाइन को, और इसमें भी चेंजेस किया। यहाँ पर फॉन्ट देता हूँ कि दूसरी, साइज इंक्रीज कर दूंगा और चेंजेस कर दूंगा स्टाइल और हाईलाइट कलर लगा दूंगा। तो जितना भी मैंने चेंजेस किया है उन सभी का यहाँ पर ट्रैकर बनकर आया। ये काम करेगा track changes. जब तक ये track changes वाला ऑप्शन मैंने अप्लाई कर रखा है तब तक जितना भी मैं चेंजेस करूँगा, जैसे मैं इसमें भी करता हूँ ये वाला टेम्परेरी करता हूँ, उसको बाद में हटा दूंगा। तो हटा दूंगा तो यहाँ से क्या होगा, देखो पहले फॉर्मेटिंग लगा लेता हूँ। तो मैंने अभी अप्लाई कर दिया और कलर मैंने अप्लाई कर दिया रेड वाला या ये वाला।
तो ये सारे चेंजेस यहाँ पर आ गए हैं कि कौन सा चेंजेस किस चीज़ का, कौन से वर्ड का है, वो सब बता देगा। ये काम होता है track changes का। अब ऑप्शन आते हैं आपके अगले वाले, इसमें एक ऑप्शन आपका आ जाएगा ये वाला लॉक ट्रैकिंग का, ये मैं आपको बाद में बताऊंगा, पहले समझाऊंगा ये वाला ऑप्शंस। तो मैंने किया और मार्कअप पे जाकर सिंपल मार्कअप, तो ये वाला जो मार्कअप मेरा आ रहा था ये हट जाएगा और लेफ्ट हैंड साइड पे जो मार्कअप लगे हुए आ रहे हैं ये शो करेगा सिंपल मार्कअप में। तो यानी ओरिजिनल वाला जो मेरा डेटा है उसको फॉर्मेटिंग में चेंज करने के बाद शो कराएगा और मार्कअप भी शो करेगा। अगर आप करते हो ऑल मार्कअप तो ये वाला मार्कअप भी शो करेगा, आपके वर्ड्स की जो फॉर्मेटिंग है वो भी शो करेगा और साइड में आपका जो फॉर्मेटिंग की गई है उसके बारे में जो मेंशन है वो सारा डेटा भी कमेंट सेक्शन के थ्रू शो करेगा। अच्छा, इसके अलावा जो ऑप्शन अगला आता है नो मार्कअप, उसमें ना तो ये वाला मार्कअप आएगा लेफ्ट हैंड साइड का, ना ही राइट हैंड साइड का मार्कअप आएगा, बट जो हमने चेंजेस किया है वो हमें यहाँ पे शो करेगा। और लास्ट आता है आपका ओरिजिनल, जैसा डेटा आपका पहले था वैसा शो कर जाएगा, नॉर्मल जो हमें मिलता है बाय डिफ़ॉल्ट। ये ऑप्शन हमें मिल जाते हैं और ये ऑप्शन सिर्फ तब तक काम करेंगे जब तक आप किसी फॉर्मेटिंग को एक्सेप्ट और रिजेक्ट ना कर दो। अब एक्सेप्ट रिजेक्ट क्या होता है ये मैं आपको बाद में बताऊंगा, पहले समझते हैं इसका लॉक ट्रैकिंग। अगर मैं ट्रैकिंग को लॉक करता हूं तो मैं ये वाले ऑप्शन को लॉक कर सकता हूं, यानी अगर ये ऑप्शन हमें यूज़ करने की परमिशन नहीं देनी किसी को तो आप लॉक ट्रैकिंग पे जाके कर सकते हो अप्लाई। मैंने दिया यहाँ पर पासवर्ड, फिर से दिया पासवर्ड और ओके कर दिया। इसके बाद देखो ये ऑप्शन मेरा काम करना बंद कर जाएगा। मैं चेक कर सकता हूँ कि नेक्स्ट ट्रैकिंग कहाँ पर है मेरा हुआ हुआ, चेंजेस मैंने कहाँ कहाँ पर किए हैं track changes के थ्रू, ये बताता रहेगा। प्रीवियस से पिछले पे जाता रहेगा और नेक्स्ट से अगले पे जाता रहेगा। ये काम होता है इसका। अब ये ऑप्शन काम करने बंद हो गए क्योंकि मैंने यहाँ पर लॉक लगा दिया। मैं अगर इस लॉक को ओपन कर दूंगा तब जाकर ये एक्सेप्ट रिजेक्ट शो करेगा। अभी करता क्या है, तो पहले इसका लॉक ओपन करते हैं। मैंने पासवर्ड दिया फिर से इसके अंदर वापस और ऑप्शन शो कर जाएगा। आप समझेंगे इस ऑप्शन को। मान के चलो मुझे ये वाली फॉर्मेटिंग रखनी है बट ये वाली फॉर्मेटिंग नहीं चाहिए, तो हम इसे कर देंगे रिजेक्ट। इसी तरीके से ये वाली फॉर्मेटिंग चाहिए तो इसको रखेंगे, ये चाहिए तो इसको रखेंगे, नहीं चाहिए तो इसे रिजेक्ट कर देंगे। प्रीवियस से जाने के लिए यहाँ पे जाऊँगा, मैं चाहता हूँ ये वाली नहीं चाहिए मुझे तो मैंने इसको रिजेक्ट कर दिया। और मैं अगर चाहता हूँ कि इस वाले को एक्सेप्ट कर, इसको चाहिए मुझे रखना है तो एक्सेप्ट कर दूंगा। तो एक्सेप्ट करने से क्या होगा कि उसकी जो फॉर्मेटिंग साइड में लिखी हुई है तो वो हट जाएगी। अब अगर आप करोगे ओरिजिनल तो देखो यहाँ पर ओरिजिनल शो कर जाएगा जो मैंने अप्लाई कर दिया। और मार्कअप पे चलते हैं, मुझे मुझे ये वाली भी अप्लाई करानी है तो नेक्स्ट पे जाऊंगा, इसको भी कर दूंगा एक्सेप्ट, इस पर जाऊंगा इसे भी कर दूंगा एक्सेप्ट। फाइनल हो गया। अब मैं करूंगा ऑल मार्कअप या सिंपल मार्कअप, अब कुछ सा भी काम करेगा तो, पर इसमें शो नहीं करेगा क्योंकि मैंने जितनी फॉर्मेटिंग track changes से कराई थी उसके फॉर्मेटिंग दी थी वो सबको एक्सेप्ट या रिजेक्ट करा दिया अपनी नीड के अकॉर्डिंग। ये काम करता है।
अब इसके अलावा हमारे पास जो ऑप्शन आता है कंपेयर और रेस्ट्रिक्ट वाला, पहले ये समझते हैं। तो बस अभी फ़िलहाल आज मैं आपको ये बताऊंगा इस वीडियो के अंदर। तो restrict editing क्या करेगा कि जैसे इसमें कोई भी वर्ड चेंजेस किया जा सकता है या फॉर्मेटिंग की जा सकती है, तो होम टैब से भी हो जाएगा या इसको डिलीट किया जा सकता है। मान लो मैंने इसको सेलेक्ट किया और डिलीट कर दिया तो डिलीट हो जाएगा। तो आप अगर चाहते हैं कि आपका डॉक्यूमेंट सेव एंड सिक्योर हो जाए तो उस कंडीशन में आप इस पर एक पासवर्ड प्रोटेक्ट लगा सकते हो। तो प्रोटेक्शन लगाने के लिए आपको क्या करना होगा, restrict editing पे जाना है। यहाँ से आपको फर्स्ट ऑप्शन फॉर लिमिट वाला और सेकंड ऑप्शन एडिटिंग वाले पे चेक लगाना है, ठीक है। और ऑप्शन लेना है यहाँ से नो चेंजेस, याद रखना है आपको ऑप्शन लेना है नो चेंजेस रीड ओनली। इतना करने के बाद आप करोगे यहाँ से yes is start enforcing protection. इतना करने के बाद आपको देना है पासवर्ड। उसके बाद पासवर्ड आपको दोबारा से कंफर्म करना है। कंफर्म करने के बाद आपको ओके करना है। अब आप देख सकते हो कि आपका जो ऑप्शंस हैं वो हिडन हो गए हैं कुछ। यहाँ पर spelling grammer शो नहीं करेगा और डिज़ाइन वाला ऑप्शन शो नहीं करेगा, ड्रॉ वाला ऑप्शन या लेआउट इंसर्ट वाला ऑप्शन शो नहीं करेंगे, क्योंकि अब आपको यहाँ पर इस ऑप्शन को यूज़ करने की परमिशन नहीं है, उसकी रेस्ट्रिक्शन लगा दी गई है परमिशन के रिगार्डिंग। तो इसमें लिखा हुआ भी है your permission this document is protected from unintentional editing, you may only view this region. इस को आप सिर्फ देख सकते हो। सो, अगर आप चाहते हैं कि इस पे परमिशन लगाई गई जो है वो हटा दी जाए, यानी पासवर्ड को हटाया जाए, तो अगर ये ऑप्शन हट जाता है यहाँ से तो आप वापस से review में जाकर रेस्ट्रिक्ट पर जाकर ला सकते हो और स्टॉप प्रोटेक्शन कर सकते हो। यहाँ से दोगे पासवर्ड और ओके कर दोगे, उसके बाद चेक हटा दोगे दोनों, तो इस तरह से ये पासवर्ड हट जाएगा और इसको हम बंद कर सकते हैं। बाकी अब आप इसके अंदर लिख भी सकते हो या मिटा सकते हो या फॉर्मेटिंग कर सकते हो। तो यानी कि ऑप्शन जो आपके हाइड हो गए थे वो शो कर जाएंगे। तो ये हुआ आपका आज आपका Review tab. कैसी लगी आपको ये वीडियो? आई होप आपको ये सारे ऑप्शन अच्छे से क्लियर होंगे। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और चैनल पर आप हमारे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें ज़रूर करें और साथ ही साथ हमारे नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पर दबाएं ताकि आपको फ्यूचर की सारी वीडियोस के अपडेट हमारे रेगुलर मिलते रहे। Thank you so much for watching.